हलो एंड वेल्कम टू माई ई लेसिन में हूँ आपका गुरू और आज के इस वीडियो में मैं आपको एक सूपर ट्रिक सिखाने वाला हूँ बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम रहते हैं कि उनके शीट्स में ऐसे ब्लैंक सेल्स होते हैं अज पर चाहते हैं कि सब को एक एक करकर डिलेट करना हो और एक अठा डिलीट करना हो तो और G का बटन में एक साथ में दबाया है और फिर आजाएं Special पे और यहाँ पे Option आता है यह Blank का देख रहे हैं आप इसको OK कर दीजिए यहाँ से अब देखें जितने Blank Cells थे ना यह आपके हो गए है Select अब Right क्लिक कीजिए कहीं पे भी और Delete पे क्लिक कीजिए और Depending upon कि आपका डेटा कैसे सेट हो रखा है जैसे कि मेरे में Rose Blank है कुछ एक सेल उपर नीचे Blank है तो मैं खाली सेल्स जो है ना उनको हटा दूँगा और भरेवे सेल्स उपर आ जाएंगे तो मैं OK कर रहा हैं और यह देखिए हो गया काम है ना इतना असान सूपर इजी है और शॉटकट क्या था Ctrl और G CTRL और G ठीक है यह को मैं बढ़ा कर देता हूँ बहुत ही असान है यह आप यहाँ से भी एक्सेस कर सकते हैं मालूम है यहाँ से जाके आप Find and Select में Go To Special में शले जाएंगे तो भी यहाँ पे Blank वाला सेक्षन आ जाता है बहुत ही बढ़िया ट्रिक है यह इससे आपका इतना ज़्यादा टाइम बसता है कि कुछ कहने किया नहीं है और इसको कई तरीके से आप इस्तमाल कर सकते हैं कि आपको कॉलम के हिसाफ से डिलीट करना है रो के हिसाफ से डिलीट करना है मैं देखिए मैं Ctrl Z दबा रहा हूं ताकि यहाँ पे गैप वापस लियाँ मैं यह देखिए यह राइट क्लिक आ गया डिलीट आ गया आप Shift Cells Left करना चाहूं मैं पूरी की पूरी खाली रोज डिलीट करना चाहूं खाली पूरे कॉलम डिलीट करना चाहूं तो हो भी हो सकता है अब सिर्फ खाली रोज में को डिलीट करनी है ठीक है तो ओके करूंगा तो जहां जहां पे खाली रोज थी ना वो सारी डिलीट हो गई है अको उसमें कुछ भी एक cell खाली दो पूरी पूरी रो चली गई वैसा कर सकते हो Ctrl Z में ने वापस दबाया है ताकि हम वापस नॉर्मल आ जाए ऐसा कोई भी column delete करना चाहते है जिसमें एक भी cell खाली हो तो entire column कर दीजे सारी उड़ गए देखिए right click करा वापस से delete करा shift cells left कि भाई जहां से delete कर रहे हैं उसके 42 लोगन का थौर पर आ जाएगा देखेगा ये देखे ये इधर move करें नंबर change हो रहे है वो इसलिए हो रहे है क्योंकि मैंने rant between का formula लगाया हुआ है कि नंबर अपने आप यहां पर आते रहे हैं तो otherwise ये देखे यहां बड़ डेटा इधर आ गया मैं वापस control z दबा रहा हूँ best जो रहता है usually मैंने देखा है shift cells up वाला रहता है ऐसे इतना असान है एक रोपे कीजिए अगले वीडियो तक के लिए अगले वीडियो तक के लिए अगले वीडियो तक के लिए this is your guru now signing off for the day have a wonderful day ahead happy learning